नवरात्री के शिरुआत होने के बाद से ही लगातार इंतिजार बढ़ती चली जा रही थे लेकिन इस बीच ये बड़ी खबर सामने आ रही है बीजेपी ने जैसे ही दूसरी लिस्ट का एलान किया महज आधे घंटे के भीतर भीतर ही कॉंग्रस ने पहली लिस्ट का एलान कर दिया है कुल 35 नाम सामने आ चुके हैं जिन्हें चुनावी मैदान में उतारा गया है जिताओं उमिदवार का दावा लगातार 33 उमिदवारों के नामों का एलान हो चुका है कॉंग्रस ने एक बड़ी घोशना कर दिया लगातार जिताओं और टिकाओं उमिदवारों को डूनने के लिए कवायते भी की जा रही है कई दोर की बैचके कॉंग्रेस की ओर से की गई 200 सीटों में से 33 उमिदवारों के नामों का एलान इस वक्त कॉंग्रेस की ओर से कर दिया गया है सेयोगी सौरब भी लगातार हमारे साथ जुड़े हुए सौरब कुल 33 नाम जिताओं है क्या ये सब ही जिसकी बनिश्पद बीजेपी ने जो है वो करीब 124 नाहों पर महुर लगा दी लेकिन जो नाम पहले से चल रहे थे इनके नाम पहले से जो है वो चल रहे थे यानि कॉंग्रेस ने भी बजलाओ जो है वो नहीं किया है अब कुछ इंट्रेस्टिंग बाते जो है वो देखने को मिलेगी मालवी नगर से फिर वही मुकाबला जो 2018 में देखने को मिला था काली चरन सराव के सामने अर्चना शर्मा रहने वाली है अमित चाचान जो वर्तमान विदायक है उनके सामने अभीशेक मटोरिया जो है वो कॉंग्रेस से मेदान में उतर चुके है कोलायच से मंतरी जो है बहर सिंग बाटी वो मेदान में यानि बदलाओ जो है वो ज़्यादा नहीं किया गया है टोक से सचिन पाइलेट है, सरदार पूरा से अशोग गेलोद है, कोई भी जादा बदलाओ इस लिस्ट में देखनेों को नहीं मिल रहा है, बड़े नामों की बात करें, नादवारा से सीपी जोशी है, जो विजान सबाद जेक्श है, उनको जो है वो मेदाने फिर से उतार द लिए गया है, यानि कोई बड़ी बदलाओ इस लिश्ट में नहीं है, यानि कॉँगरेस फूख कर कडम इस लियाद से रख रही है, कि जो विरोध बीजे पी में देखने को मिल रहा था, वो विरोध जो है वो… बिल्कुल शायद इसी विरोत की वज़े से पार्टी डर भी गई और इसी वज़े से जादा बदलाव नहीं किया गया क्योंकि पहले तो कॉंग्रेस की ओर से जिस तरीके से परविक्षक बनाए गए उन्हें मैदानों में उतारा गया रिपोर्ट स्वफा गया अला कमान को लग रहा था कुछ नए और फ्रेश चेरे आएंगे सामने हाँ बिल्कुल ऐसा लग रहा था लेकिन जो पहली लिस्ट है उससे तो यह लग रहा जो वर्तमान विदायक है उन पर ही पार्टी ने भरोसा जता है ज्यादा किसी का बदलाओ जो है वो नहीं किया है क्रिष्णा पुनिया साधुलपूर से लड़ेंगी हो चुनाओं पहले भी 2018 से जीती हुई है मंदावा से रिटा चोधरी जो है वो जीती हुई है अब नरेंज खीचर के सामने उनका मुकाबला जो है वो देखने को मिले था ममता बुपेश कल जिस प्रकार से नाम है कि जो है वो आप वो जैसे जैसे चुनाओं नजदीक आएंगे ऐसे जो है वो लिस्ट की घोष्टा जो है वो की जाएगी बाउती बाईतु से अरिश्चोधरी का नाम जो है वो पहले भी वो विदायक रह चुके हैं साथी क्याना वलब नगर से जो है वो प्रिती गजन सिंग जो है वो मैदान में उत्री हुई है तो तमाम महेंद्री जी सिंग भालविया जो लगातार बागी दोरा से जो है वो चुनाओं लड़ते आए हैं कुशलकर से रमिला खड़िया जो निर्देली जीती थी पिछली बार उनको मैदान में उतार दिया गया है यानि किसी प्रकार का बदलाव कॉंग्रेस ने कम से कम नहीं किया है हिंडोली से अशोक चांदना का ही नाम जो है वो है डेगाना से विजयपाल मिर्दा जो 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 पहले ही तमाम यह प्रत्याशी हैं उनको संकेत कॉंग्रेस द्वारा दे दिये गए थे आला कमान द्वारा संकेत दे दिये गए थे हैं अब तैयारी करें लेकिन अब लिस्ट जो जारी किये लेकिन वो बहुत छोटी है यानि अगले दो, चार, पांद दिन में फिर जो है कॉंग्रेस अपनी लिस्ट जारी कर सकती लेकिन वीजेपी ने भाजी जो है वो मार ली है और बड़ी लिस्ट पहले 41 और अब 83 यानि 100 से ज्यादा सीटों पर जो है वो अपने उमीदवार उतार दी है तो अब देखना होगा कि वीजेपी में किस परकार का विरोध होता है औ लेकिन संभावना इसी के विरोध को देखते हो कि कहीं जादा विरोध न हो इसलियाद से बड़े नाम जो है वो इसमें जारी कर दिये शांती धारीवाल का नाम नहीं है उनके नाम इसमें है लेकिन शांती धारीवाल का नाम नाम इस लिस्ट में नहीं होना किस प्रकार के स सकते हैं हलाकि उनकी सीट का एलान अभी तक नहीं किया गया लेकिन शांती धारिवाल की सीट के साथ साथ में दो जो मजबूत मंत्री तीन मजबूत मंत्री महेश जोशी साथ साथ में शांती धारिवाल और इसके अलाबा लाल चंद कटारिया तीन नाम अभी रोके गए हैं औ और अभी 33 की ही लिस्ट आई है क्योंकि अभी रोकना ही यही कहा जाएगा टिकेट कटना अभी हम नहीं कह सकते क्योंकि शांतिधारिवाल अपने बेटे के लिए मांग रहे थे टिकेट और इस तरह की खबरे आई थी के पुत्र पुत्रियों को टिकेट नहीं दिया जाए मंचा जो है वह सभी के लिए एक दूसरे के लिए मभबत बताई जा रही है यह पाइलेट भी विरोध नहीं कर रहे हैं अशो गेलोध भी विरोध नहीं कर रहे हैं लेकिन इस पहली लिस्ट के अंदर अधिक्ट इस नामों पर एलान किया गया है यह बड़ा इंडिकेशन ह कि कॉंग्रेस को लिस्ट जारी करने में कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है